Hello students, I am Rajiv Kumar, your maths teacher. बच्चों, आज मैं आप लोगों को exercise 2.5 के अंतर्गत क्वेश्चन 9 और इसके आगे के क्वेश्चंस करवाने जा रहा हूँ। तो आइए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 9 क्या है क्वेश्चन में? Verify first part x cube plus y cube is equal to x plus y x square plus y square minus x y, और सेकेंड पार्ट है x minus y x square plus x y plus y square. तो इसमें फर्स्ट पार्ट का सॉल्यूशन देखिए। इसमें हमें वेरीफाई करना है कि ये इतनी चीज़ इसके बराबर है। तो इसमें सबसे पहले हम आर एच एस लेकर चलेंगे। आर एच एस हम ले लें तो देखिए क्या लिखा है, एक्स प्लस वाई और दूसरे ब्रैकेट में है x square minus x y plus y square. अब इससे हमें सॉल्व करके ये x cube plus y cube लेकर आना है। तो कैसे करेंगे, इसमें हम सबसे पहले तो इसका मल्टीप्लाई करा दीजिए। तो x से पहले कराइए तो आ जाएगा x cube minus x square y और प्लस एक्स वाई स्क्वायर। ये x से इन तीनों में मल्टीप्लाई हो गया। अब y से कराना है तो ये आ गया आपका y x square minus x y square plus y cube. अब इसमें कुछ टर्म ऐड हो सकते हैं, कुछ सब्ट्रैक्ट हो सकते हैं, वो हम देखेंगे। तो क्या इसमें कट रहा है, क्या बच रहा है, ये देखना है। तो देखिए ये एक्स वाई स्क्वायर आपका माइनस का है और ये एक्स वाई स्क्वायर आपका प्लस का है, तो ये दोनों हम काट देते हैं, इस तरह से कट गए। और एक्स स्क्वायर वाई माइनस का है और ये एक्स स्क्वायर प्लस का है, तो ये भी कैंसिल हो जाएगा। तो अब हमारे पास सिर्फ x cube plus y cube बचा, तो हमको इसमें यही लाना था। तो ये हमारा एल एच एस आ गया है और ये वेरीफाइड हो गया। यहाँ पर आप लिख सकते हैं हेंस वेरीफाइड। अब इसका सेकंड पार्ट देखिए। सेकंड पार्ट में क्या है, उसमें भी आर एच एस लिखेंगे। आर एच एस है उसका x minus y X square plus X Y plus Y square. अब इन दोनों को सोल्व करना है और फिर हमको ये लाना है, क्या लाना है इसमें, X cube minus Y cube के इक्वल इसको लाना है। यहाँ छूट गया है तो इसको लिख देते हैं। यहाँ पर हमें इसको प्रूव करना था X cube minus Y cube के बराबर। तो इसमें ये साइड हमने x minus y into x square plus X Y plus Y square लिख लिया और इसको x cube minus Y cube के इक्वल लाना है। तो अब इसमें हम मल्टीप्लाई करा देंगे, x से पहले कराएंगे तो आएगा एक्स क्यूब और प्लस एक्स स्क्वायर वाई और प्लस एक्स वाई स्क्वायर और फिर माइनस वाई से कराना है तो ये आ जाएगा माइनस वाई एक्स स्क्वायर और माइनस एक्स वाई स्क्वायर और माइनस का वाई क्यूब। अब इसमें भी बीच के सारे टर्म कट जाएंगे, एक्स स्क्वायर वाई ये और एक्स स्क्वायर वाई ये कैंसिल हो गया और एक्स वाई स्क्वायर ये और ये कैंसिल हो गया। तो इसमें बच्चों क्या बचा, X cube minus Y cube, और यही हमारा एल एच एस है। तो इस तरह से ये नाइन नंबर का क्वेश्चन हो गया और यहाँ हेंस वेरीफाइड लिख सकते हैं, हेंस वेरीफाइड। तो क्वेश्चन टू के बाद अब इसमें क्वेश्चन नाइन के बाद अब अगला आएगा क्वेश्चन टेन। तो देखते हैं क्वेश्चन टेन क्या है। क्वेश्चन टेन, क्वेश्चन टेन में है factorise of the following, factorise of the following, यानी इसमें हमें फैक्टर्स करने हैं। तो इसमें भी दो पार्ट हैं। पहला पार्ट है twenty seven Y cube plus one twenty five Z cube और इसका सेकेंड पार्ट है sixty four M cube minus three forty three N cube. तो ये दो क्वेश्चंस हैं बच्चों इसमें क्वेश्चन टेन में। अब इनको कैसे करेंगे देखिए, बहुत ही इजी क्वेश्चंस हैं ये। अब इसमें सॉल्यूशन, फर्स्ट पार्ट का सॉल्यूशन देखिए पहले, इसका फैक्टर करना है, पहले इसको नोट करते हैं। Twenty seven y cube plus one twenty five z cube. अब इसमें हमें इनका होल क्यूब बनाना है सबसे पहले। तो ट्वेंटी सेवन वाई क्यूब का अगर हम इस तरह लिखें तो थ्री वाई का ये होल क्यूब हो जाएगा, क्योंकि थ्री वाई का होल क्यूब इतना ही होता है। और one twenty five z cube में फाइव जेड का होल क्यूब। अब ये हमारा a cube plus b cube format का हो गया है। और फार्मूला देखिए क्या होता है, a cube plus b cube का ये आइडेंटिटी है, इसका होता है पहले ब्रैकेट में आपका ए प्लस बी और दूसरे ब्रैकेट में a square minus a b plus b square होता है। तो यही फार्मूला यहाँ अप्लाई कर देंगे। बस ये ध्यान रखेंगे कि ए की वैल्यू यहाँ थ्री वाई है और बी की वैल्यू फाइव जेड है। तो पहले ब्रैकेट में तो दोनों का टोटल किया गया है three y plus five z ये आ गया, और दूसरे ब्रैकेट में ए का स्क्वायर यानी पहले का स्क्वायर, तो थ्री वाई का स्क्वायर करेंगे तो नाइन वाई स्क्वायर आएगा, तो फिर माइनस का दोनों का मल्टीप्लाई, तो थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन यानी फिफ्टीन वाई जेड, और फिर फाइव जेड का स्क्वायर करेंगे तो ये आ जाएगा ट्वेंटी फाइव जेड स्क्वायर। तो ये इस तरह से इसके दो फैक्टर्स आ गए। ये फर्स्ट पार्ट था। अब इसका सेकंड पार्ट देखते हैं क्या है। Sixty four m cube minus three forty three n cube, और अब इसको हम होल क्यूब के फॉर्म में लिखेंगे तो सिक्सटी फोर एम क्यूब को लिखा जा सकता है फोर एम का होल क्यूब, और ये three forty three n cube है तो इसको लिखा जा सकता है सेवन एन का होल क्यूब, और फिर इसमें फार्मूला अब लग जाएगा a cube minus b cube का। तो ये फार्मूला होता है पहले ब्रैकेट में ए माइनस बी और फिर दूसरे ब्रैकेट में a square plus a b plus b square. और अब ये फार्मूला जब इसमें अप्लाई करेंगे तो ए की जगह फोर एम है और बी की जगह सेवन एन है, बस ये ध्यान रखेंगे। तो ए माइनस बी है तो इसमें आ जाएगा four m minus seven n, और फिर दूसरे ब्रैकेट में पहले का स्क्वायर यानी फोर एम का स्क्वायर, तो ये कितना आ जाएगा सिक्सटीन एम स्क्वायर, फिर प्लस ए बी दोनों की मल्टीप्लाई का प्लस साइन के साथ, तो फोर सेवन जा ट्वेंटी एट एम एन ये हो गया, और फिर प्लस बी स्क्वायर यानी इसका स्क्वायर करेंगे तो आएगा फोर्टी नाइन एन स्क्वायर। तो इस तरह से ये इसके फैक्टर्स हो गए, ये आंसर है।
ये भी आंसर है। तो ये इस तरह से नाइन और टेन दो पार्ट हो गए। अब इसके बाद इसमें हम 11 करेंगे। क्वेश्चन 11, क्वेश्चन 11 क्या है पहले उसको नोट करते हैं। क्वेश्चन 11 फैक्टराइज है, फैक्टराइज फैक्टर करने हैं इसमें, किसके factor, twenty seven x cube plus y cube plus z cube minus nine x y z. तो ये क्वेश्चन दिया गया है और अब इसका हमें फैक्टर करना है। तो कैसे करेंगे, सबसे पहले इसमें क्या है, ट्वेंटी सेवन एक्स क्यूब है, तो पहले इसको हम होल क्यूब के फॉर्म में लिखेंगे। तो देखिए क्या बन जाएगा इसका सॉल्यूशन। सॉल्यूशन में सबसे पहले क्वेश्चन नोट कर लेंगे, twenty seven x cube plus y cube plus z cube minus का नाइन एक्स वाई जेड। देखिए इसको होल क्यूब के फॉर्म में लिखेंगे तो ये थ्री एक्स का होल क्यूब बन जाएगा और ये वाई का होल क्यूब है और ये z का होल क्यूब है। अब ये a cube plus b cube plus c cube minus three a b c जैसा बनाएंगे तो थ्री और साथ में ये तीनों लिखे जा सकते हैं, थ्री एक्स फिर वाई और फिर z। तो ये a cube plus b cube plus c cube minus three a b c जैसा हो गया। तो इसका भी एक फार्मूला होता है, क्या फार्मूला होता है, a cube plus b cube plus c cube minus three a b c. इसका फार्मूला यहाँ पर लगाया जाएगा और ये फार्मूला पहले हम लिख देते हैं, साइड में यहाँ फार्मूला लिख देते हैं। क्या होता है, a cube plus b cube plus c cube minus three a b c अगर कहीं लिखा हो तो इसकी जगह ये फार्मूला दिया जाता है। पहले ब्रैकेट में a plus b plus c होता है, दूसरे ब्रैकेट में a square plus b square plus c square, फिर माइनस का ए बी माइनस का बी सी और माइनस का सी ए, ये होता है। अब इसी फार्मूले की तरह से इसको हम ओपन करेंगे। तो देखिए पहले ब्रैकेट में a plus b plus c है, यानी केवल इनके क्यूब रूट्स लिए जाएँगे। तो यहाँ आ जाएगा three x plus y plus z, ये पहले ब्रैकेट में आ गया। और अब दूसरे ब्रैकेट में क्या होगा, इंटू लगा के लिखेंगे, इसमें है ए स्क्वायर यानी पहले का स्क्वायर, तो नाइन एक्स स्क्वायर हो गया, फिर बी का स्क्वायर है तो ये वाई स्क्वायर हो गया, और फिर सी का स्क्वायर है तो ये क्या हो जाएगा, जेड का स्क्वायर, और फिर इसके बाद नीचे लिख दे रहे हैं, और फिर माइनस ए बी है, माइनस ए बी यानी इन दोनों का मल्टीप्लाई, तो माइनस का थ्री एक्स वाई हो गया, और फिर माइनस बी सी तो यहाँ माइनस का वाई जेड हो जाएगा, और फिर माइनस इनका इनका मल्टीप्लाई तो ये माइनस का थ्री जेड एक्स हो जाएगा। तो इस तरह से इसके ये दो फैक्टर्स आ गए। तो ये था क्वेश्चन नंबर हमारा 11, और 11 में एक ही पार्ट है। और अब क्वेश्चन नंबर 12 करेंगे। क्वेश्चन 12 क्या है, क्वेश्चन 12 देखते हैं। वेरीफाई that, verify करना है आपको, क्या वेरीफाई करना है, x cube plus y cube plus z cube और minus three x y z, ये किसके इक्वल है, half times x plus y plus z, और दूसरे ब्रैकेट में है एक्स माइनस वाई का whole square plus y minus z का होल स्क्वायर और प्लस जेड माइनस एक्स का होल स्क्वायर। तो ये दिया गया है, यानी हमें इसके इक्वल इसको दिखाना है। तो कैसे करेंगे तो ये देखते हैं, बहुत सिंपल क्वेश्चन है ये। सॉल्यूशन, इसमें पहले इसका हम L H S part note कर लेते हैं, यानी हमको दिया गया है x cube plus y cube plus z cube minus three x y z, ये दिया गया है। तो आप जानते हैं इसका एक फार्मूला होता है x plus y plus z एक ब्रैकेट में, दूसरे ब्रैकेट में क्या होता है x square plus y square plus z square और minus x y minus y z और माइनस का जेड एक्स। अब हमें लाना है ये और आ गया है ये, तो देखिए क्या करेंगे, ये x plus y plus z हमारा ऐसे ही लिख दिया हमने, और इसमें हम टू का डिवाइड और टू का मल्टीप्लाई करेंगे। तो ये वन अपॉन टू यहाँ हो गया और इंटू टू हो गया। इसको ऐसे ही नोट कर देते हैं। X square plus y square plus z square minus x y minus y z और माइनस जेड एक्स। अब ये जो हाफ है इसको हम इसके साथ ले लेते हैं, तो half into x plus y plus z आ गया, और ये जो टू है इसका अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ये हो जाएगा two x square plus two y square plus two z square minus two x y minus two y z, ये वाई जेड है और माइनस टू जेड एक्स। तो ये इस तरह से बन गया। अब इसको हम अलग-अलग स्क्वायर के फॉर्म में लिख लेंगे। तो half x plus y plus z, और ये जो टू एक्स स्क्वायर है इसको बच्चों ब्रेक कर लेंगे x square plus x square में, और इसको y square plus y square में, और इसको z square plus z square में ब्रेक कर लेंगे। तो ये आ जाएगा आपका x square plus x square, और ये आपका है y square plus y square, और ये z square plus z square है। और साथ में ये जो लिखे हैं इनको भी नोट कर लेते हैं, two x y minus two y z और माइनस का टू जेड एक्स। अब इसमें स्क्वायर बन जाएगा half x plus y plus z, और अगर अब आप ध्यान से देखें x square plus y square minus two x y को एक साथ ले लिया जाए, और फिर y square plus z square minus two y z को एक साथ में ले लिया जाए, और z square plus x square minus two z x को साथ में ले लिया जाए, तो ये तीन चीज़ों का होल स्क्वायर बन जाएगा। Half x plus y plus z, और यहाँ आप देखिए ये जो पहला लिखा हुआ है ये किसका होल स्क्वायर है, ये x माइनस वाई का होल स्क्वायर है, और फिर आगे जो ये लिखा है ये y माइनस जेड का होल स्क्वायर है, और इसके आगे जो ये लिखा है ये z माइनस एक्स का होल स्क्वायर है। तो ये इस तरह से प्रूव हो गया, जो हमको लाना था वही ये चीज़ आ गई है। तो हम यहाँ लिखेंगे हेंस वेरीफाइड। तो ये था बच्चों हमारा आज का वीडियो। इसमें हमने क्वेश्चन नंबर 9, 10, 11 और 12 कवर किया है। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको समझ में आया होगा और आपने अपना कीमती समय दिया। आप सभी लोगों को थैंक यू, धन्यवाद।